पूरी दुनिया के बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं recession आने वाला है, recession जल्दी आने वाला है। क्या आपको पता है अगर recession आता है तो ये एक इंजीनियर्ड recession होगा, मतलब गवर्नमेंट्स जान करके चाहती है कि recession आए। ऐसा क्यों हो रहा है, आज की वीडियो में पूरा पूरा समझते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं recession होता क्या है। बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, आर्थिक मंदी जिसको कहा जाता है। तो बेसिकली क्या है, हर साल हमारा देश किसी लेवल पे ग्रो करता है जिसको हम जीडीपी कहते हैं, बहुत बार आपने सुना होगा। तो अगर लगातार दो क्वार्टर नेगेटिव जीडीपी रिपोर्ट होती है तो उसको हम recession कहते हैं लॉजिकली। तो जिनको नहीं समझ में आती ये चीज़ें, मैं business पॉइंट ऑफ व्यू से समझाता हूँ कि मान के चलते हैं एक business है जो कि साल के अंदर 100 करोड़ रुपए कमाता है, अगले साल उसको 10% की ग्रोथ दिखाई देती है और वो 110 करोड़ कमाता है। तो ये ग्रोथ आई है, ऐसी ही हमारे देश की ग्रोथ आती है। जीडीपी क्या होता है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब एक देश कितना माल बना रहा है मान के चलो। अभी हमारी कंपनी ने 10% ग्रोथ मारी, पर मान के चलते हैं अगले साल में हमारी कंपनी ने जो 100 करोड़ कमाए थे उसकी जगह 90 करोड़ कमाए। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमारी ग्रोथ रेट नेगेटिव हो गई, हमने ग्रोथ नहीं करी। और अगर मैं कंट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बात करके चलूं तो नेगेटिव ग्रोथ रेट मतलब काम कम हुआ है मार्केट के अंदर। अगर काम कम हुआ होगा तो गवर्नमेंट कम पैसा अर्न करेगी, सब कुछ कम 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 होगा। तो अभी मैंने आपको बताया है कि अगर ये recession आता है तो ये एक इंजीनियर्ड recession होगा, मतलब गवर्नमेंट उसको प्लान करने वाली है। तो भाई कौन सी गवर्नमेंट ये चाहेगी कि भाई हमारी अर्निंग कम हो, अगर लॉजिकली देखा जाए तो। यही फर्क है एक गवर्नमेंट और एक business के अंदर। business का लॉजिक होता है कि भाई मुझे बस प्रॉफिट कमाना है और कुछ लेना देना नहीं है, पर गवर्नमेंट और भी चीज़ें सोचती है। गवर्नमेंट लॉन्ग टर्म अपने लोगों का भी सोच के चलती है। तो आज मैं आपको एक डिजिटल सॉल्यूशन ऐप के बारे में बताऊंगा जिनका नाम है NiyoX। NiyoX एक बैंकिंग ऐप है जहां पे आपको सेविंग अकाउंट के ऊपर, जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट के ऊपर 7% तक का रिटर्न मिलता है। मतलब एफडी वाले रिटर्न मिलते हैं आपको आपके सेविंग अकाउंट पे, जिस पैसे को आप कभी भी निकाल सकते हो। और अगर आपका सैलरी अकाउंट है तो आपको रिवॉर्ड्स भी मिलते हैं। अगर आपको इन्वेस्टमेंट का शौक है तो यहाँ पे आप जीरो कमीशन के ऊपर म्यूचुअल फंड्स भी ले सकते हो, उसके अंदर इन्वेस्ट भी कर सकते हो। अगर आप business हो या फिर फ्रीलांसर हो, आप फॉरेन से पेमेंट लेते हो तो फॉरेक्स के ऊपर आपको कोई भी मार्कअप नहीं देना पड़ता है। इनका बहुत ही सिंपल सा ऑनबोर्डिंग प्रोसेस है, आप वीडियो कॉल के थ्रू ऑनबोर्ड हो सकते हो और रजिस्टर कर सकते हो। ये आपको कार्ड भी प्रोवाइड करते हैं जिसको आप ऐप से कंट्रोल कर सकते हो और ऐप से ही आप अपनी ईपीएफ ट्रांजेक्शन्स को भी देख सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, जाओ अभी चेक करो, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो कहानी की शुरुआत करते हैं हम 2019 से। 2019 से सबको लग रहा था कि अभी के टाइम पे मार्केट बहुत ऊपर हो रखी है, सब कुछ बहुत ऊपर जा रहा है। मैं ऊपर का मतलब कह रहा हूँ इन्फ्लेशन, महंगाई।
तो उस टाइम पे सब के सब कह रहे थे कि महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, शेयर मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर हो गई है, ये जो बबल बन रहा है फटेगा, ये फटेगा, पर वो फट नहीं रहा था। बेसिकली बहुत टाइम से बस growth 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 आ रही थी, कहीं पे भी नीचे की तरफ ग्राफ नहीं जा रहा था। ये आगे आपको समझाऊंगा, एक पूरी पूरी साइकिल होती है, एक ग्रोथ आती है फिर recession आता है, फिर ग्रोथ आती है, फिर recession आता है। ये आगे समझाऊंगा मैं आपको, पर बहुत टाइम से ये चीज़ नहीं हो रही थी। तो सबने प्रेडिक्ट करना शुरू किया भाई आने वाला है, जल्दी आने वाला है। और उस टाइम पे मेरे को आज भी याद है, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसपे मुझे बहुत सारी गालियाँ सुनने को मिली थी। मैंने कहा था कि मुझे लगता है कि फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले recession आएगा। कोविड ट्रिगर करता है बहुत सारी चीज़ों को, जिसके चक्कर में फैक्ट्रियाँ रुक जाती है, पूरी दुनिया रुक जाती है और वहाँ पे हमको recession देखने को मिलता है। तो मैंने वही business पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको बात करी थी वहीं पे समझने की कोशिश करो। लॉकडाउन लगा, सारे का सारा फैक्ट्री वैक्ट्री सब कुछ रुक गई, फैक्ट्री वगैरह सबके सब रुक गई, तो प्रोडक्शन रुक गई, प्रोडक्शन रुक गई तो प्रोडक्ट्स मार्केट में नहीं आ पाए, तो जीडीपी घट गई। ठीक है, समझ में आ गया। तो वहां पे हमको ने recession देखा, पर वो recession बहुत ज़्यादा क्विक था, बहुत ही जल्दी वो recession चला गया। अब क्यों चला गया? क्योंकि सारी की सारी दुनिया की गवर्नमेंट्स ने रिकवरी के ऊपर ध्यान दिया कि हमको जल्दी से जल्दी रिकवरी चाहिए। अगर मैं पुराने सारे पास रिसेशंस को देखूं तो recession की ड्यूरेशन लंबी लंबी भी चली है, पर ये वाला बहुत ही क्विक था। समझाता हूं कि कैसे क्विक हुआ। अगर आपको याद हो, पूरी दुनिया के अंदर जब ये वायरस सिचुएशन आई थी तो सबको स्टिमुलस पैकेज दिए जा रहे थे। यूएस गवर्नमेंट कैश में दे रही थी, बहुत सारे लोग कैश में बेनिफिट दे रहे थे, लोगों के अकाउंट में कैश में पहुंच रहा था, खाने की चीजें फ्री में पहुंच रही थी, बहुत सारी चीजें हुई। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने मार्केट के अंदर फ्री में पैसा बांटना शुरू किया। तो यहाँ पे मैं आगे जाने से पहले आपको रोक के एक चीज समझाना चाहूंगा, इन्फ्लेशन और recession का एक रिलेशन है। देखो सिंपल सी बात क्या हो रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, महंगाई दर बढ़ रही है। महंगाई बढ़ना इज गुड. अगर आप 1950 के अंदर एक टमाटर जितने का खरीदते थे और आज जो टमाटर खरीदते हो उसका रेट बढ़ा है, मतलब इकोनॉमी ग्रो करी है, ये बढ़ना इज गुड. पर एक छोटे से टाइम में बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ जाना वो गलत है। जब भी देश की ग्रोथ रेट से ज्यादा इन्फ्लेशन रहता है वहां पे रिस्क आना शुरू हो जाता है। मतलब आपके अकाउंट के अंदर जितना पैसा पड़ा है, मान के चलते हैं आपके अकाउंट में एक लाख रुपए पड़ा है, तो एक लाख रुपए में पहले आप एक किलो टमाटर खरीद सकते थे, मैं कैलकुलेशन के लिए आपको समझा रहा हूँ। पर अभी क्या हुआ, महंगाई दर इतना ज़्यादा बढ़ गया, आप सिर्फ आधा किलो ही खरीद पा रहे हो, तो आपको तो लॉस हो रहा है ना इन सारी की सारी चीज़ों के अंदर। तो इसकी वजह से आपको क्या हो सकता है, आपको पूरे पूरे सिस्टम से भरोसा उठ सकता है। तो इन्फ्लेशन बढ़ रहा होता है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट का गोल क्या होता है, गवर्नमेंट का गोल होता है इन्फ्लेशन को हमको घटाना है, जीडीपी से नीचे रखना है, तभी सबके सब लोग खुश रहने वाले हैं। तो अब डिमांड और सप्लाई को समझने की कोशिश करते हैं। जितनी ज्यादा डिमांड होगी और सप्लाई अगर कम होगी तो क्या होगा। मान के चलते हैं कि मेरे पास में 10 किलो टमाटर है और 100 बंदे लेने के लिए आ गए और सबको एक एक किलो चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, मेरे पास कंट्रोल आ जाएगा। मैं कहूंगा भाई नीलामी करो, जो ज्यादा पैसा देगा मैं उससे दूंगा ये चीज़। तो इसकी वजह से क्या होता है, जब भी डिमांड सप्लाई का गैप बनता है तो चीज़ें महंगी होनी शुरू हो जाती है। तो कोविड हुआ, कोविड के साथ बहुत सारे फैक्टर्स इकट्ठे होने शुरू हो गए। सबसे पहली चीज़, कोविड की वजह से पूरी दुनिया की सप्लाई चेन खराब हो गई। सप्लाई चेन खराब होने की वजह से क्या हुआ, जैसे कि हर जगह पे लॉकडाउन लग गए थे, पूरी दुनिया वाले कह रहे थे कि भाई चाइना से कोई भी सामान हमारे देश में नहीं आएगा क्योंकि वायरस फैल रहा है। बहुत सारे देश वालों ने अपने बॉर्डर क्लोज कर दिए थे कि हमारे देश के अंदर कोई और जगह का इक्विपमेंट नहीं आएगा। तो उसके चक्कर में क्या हुआ, बहुत सारा मार्केट में सप्लाई चेन का गैप आ गया। फैक्ट्रीज को काम करने के लिए जो प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट होती थी उनके पास वो थे ही नहीं। और यही चीज़ अगर आप पिछले छः महीने के अंदर देखते हो तो हम कह रहे हैं कि सिलिकॉन चिप की कमी पड़ रही है, इलेक्ट्रॉनिक इस चक्कर में महंगा हो रहा है। ये महंगाई इसलिए बढ़ी क्योंकि सप्लाई चेन का इशू। तो ये सप्लाई चेन का क्रंच तो चल ही रहा था, खाली इसी की बात नहीं कर रहा, बहुत सारे प्रोडक्ट्स का अलग-अलग कैटेगरी के अंदर सप्लाई चेन का क्रंच चल रहा था, जिसके चक्कर में महंगाई दर बढ़ रहा था। फिर एक बहुत बड़ा फैक्टर आता है, वो क्या आता है, वॉर। रशिया और यूक्रेन की वॉर शुरू हो जाती है, रशिया इन्वेजन शुरू करता है यूक्रेन के ऊपर। अब उसकी वजह से बहुत सारे सैंक्शंस लगाए जाते हैं रशिया के ऊपर, मतलब रशिया ये नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता। पर रशिया अगर देखा जाए तो बहुत छोटी इकोनॉमी नहीं है, रशिया बहुत बड़ी इकोनॉमी है। तो अगर आप रशिया को रोकोगे तो ग्लोबली फर्क पड़ने वाला है। तो रशिया बहुत बड़ा ऑयल का एक्सपोर्टर था, तो आपने रोक दिया तो हमने देखा ऑयल के रेट बढ़ने शुरू हो गए। अगेन वही वाला कंसेप्ट आ रहा है डिमांड और सप्लाई का। पूरी दुनिया के अंदर सप्लाई बड़े-बड़े करने वाले, जैसे चाइना सप्लाई कर रहा है, रशिया सप्लाई कर रहा है, यूएस सप्लाई कर रहा है, ये सब सप्लाई कर रहे हैं। आपने एक सप्लायर को रोक दिया, उसकी वजह से क्या हुआ, डिमांड तो थी, और डिमांड अगर मैं कोविड के टाइम की बात करके चलूँ तो उस टाइम पे तो सब कुछ रुका हुआ था, तो उस टाइम पे डिमांड घट गई थी। इसी चक्कर में उस टाइम पे आपने देखा पेट्रोल के प्राइसेस नीचे जा रहे थे। हमारे को इफेक्टिव कितना आ रहा था वो मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं मैं कह रहा हूँ कि कच्चे तेल के जो रेट थे वो नीचे जा रहे थे। जैसे ये वॉर वाला सीन हुआ तो क्या हुआ, डिमांड तो थी मार्केट के अंदर, सप्लाई रुक गई, जिसके चक्कर में प्रोडक्ट के प्राइस बढ़ते चले गए। तो हमने ऑयल के प्राइसेस बढ़ते हुए देखे, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहीं से शुरुआत होती है। ऑयल से बहुत सारी चीज़ें लिंक्ड थी। ऑयल की वजह से आपका ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो गया। आपका ट्रांसपोर्टेशन मतलब लॉजिस्टिक, मतलब आप जो भी प्रोडक्ट खरीद रहे हो वो आप तक पहुंच रहा है, वो महंगा पहुंच रहा है, क्योंकि उसके अंदर जो ऑयल डला है, जो भी गैस, ऑयल, पेट्रोल, डीजल जो भी यूज़ हो रहा है, वो उनको महंगा पड़ रहा है। तो इस चक्कर में महंगाई और बढ़ना शुरू हो गया। अब गवर्नमेंट को क्या करना है, महंगाई दर करनी है नीचे। तो गवर्नमेंट के पास में एक मॉनेटरी एक्शन होता है, वो क्या करती है, मार्केट के अंदर पैसा रोक देती है। अब ये क्या चीज़ हुई, डिमांड और सप्लाई, अगेन मैं वही वाली बात करके चलता हूँ। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, मार्केट के अंदर कैश की सप्लाई को रोक दिया। तो अभी हमने आरबीआई को देखा था रिसेंटली, उन्होंने बहुत सारे कैश को रोका।
कि भाई ये मार्केट से हम निकाल रहे हैं। साथ में उन्होंने क्या किया, उन्होंने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया। अब इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने से क्या हुआ, आप मान के चलते हैं आपने गाड़ी का लोन ले रखा है या फिर घर का लोन ले रखा है, आपकी ईएमआई जाती है। तो अब अगर लोन इंटरेस्ट महंगा हो गया तो आपकी ईएमआई महंगी हो गई, आपकी ईएमआई महंगी हो गई तो आपके देखो बेसिकली लोन जो लेते हैं दो तरीके से लेते हैं, एक होता है वेरिएबल रेट, एक होता है फिक्स रेट। जिन्होंने वेरिएबल रेट पे ले रखा है, मतलब जो मार्केट में रेट चलेगा उसके हिसाब से आपका प्राइस ऊपर नीचे होगा, तो वो लोगों के साथ नुकसान होगा। एक साइड पे इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है जिसके चक्कर में आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है, जो भी ईएमआई आप दे रहे हो, साथ के साथ जो भी आप सामान खरीदते थे घर के लिए वो महंगा पड़ रहा है, सैलरी आपकी बढ़ नहीं रही है। इस चक्कर में क्या हो रहा है, इस चक्कर में आम आदमी की सेविंग कम हो रही है। अब आम आदमी की अगर सेविंग कम हो रही है तो इसका मतलब क्या हो रहा है, वो कम स्पेंड कर रहा है मार्केट के अंदर। अगर वो कम स्पेंड कर रहा है तो कम डिमांड क्रिएट हो रही है, कम डिमांड क्रिएट हो रही है तो सप्लाई और डिमांड का जो गैप है वो मैच हो पा रहा है। तो अब देखो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से गवर्नमेंट ने कंट्रोल कर दिया जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा था उसको, पर क्या सही में कंट्रोल हो पाया? सारी चीजें इसी पे लिंक तो नहीं है ना कि आप खरीदोगे या नहीं खरीदोगे उससे क्या होगा क्या नहीं होगा। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि ग्लोबल मार्केट से लिंक्ड है। जैसे अगर हम पेट्रोल की बात करके चलते हैं तो पेट्रोल कहीं ना कहीं ग्लोबल मार्केट से लिंक है। हम इंडिया के अंदर कुछ भी करें, हमारे पास अगर पेट्रोल महंगा आ रहा है तो पेट्रोल महंगा आ रहा है। तो अब गवर्नमेंट आने वाले टाइम में क्या कर सकती है? एक जो अभी हमने देखा, हमने देखा पेट्रोल डीजल के रेट कम करे गए क्योंकि वो फैक्टर्स आपके कंट्रोल में नहीं है। अभी आने वाले टाइम में हम देखेंगे इंटरेस्ट रेट फिर से बढ़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए सिर्फ अभी के टाइम पे यही चीज़ें कर सकती है। और मैं खाली इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ, ये सारा का सारा जो सीन शुरू हुआ है वो यूएस से शुरू हुआ है, क्योंकि पूरी दुनिया की इकोनॉमी कहीं ना कहीं यूएस से लिंक्ड है। तो जब कोविड फैला था तो यूएस ने बहुत ज़्यादा पैसा कैश की फॉर्म में अपने लोगों को बांटा था। पैसा बहुत ज़्यादा आने की वजह से इन्फ्लेशन की शुरुआत होनी शुरू हो गई और यही एक चेन इफेक्ट था जो कि हर जगह पे क्रिएट होना शुरू हो गया। तो ठीक है, कंसेप्ट तो क्लियर हो गए। अब मैं अपने क्वेश्चन पे फिर से वापसी आता हूँ कि भाई recession अगर आ रहा है तो गवर्नमेंट इसको इंजीनियर क्यों कर रही है? देखो, गवर्नमेंट इंजीनियर ही कर रही है recession को क्योंकि उनके पास में अब कोई ऑल्टरनेटिव नहीं रह गया है। वो धीरे धीरे इंटरेस्ट रेट बढ़ा रही है और आप हर जगह पे देखोगे धीरे धीरे इंटरेस्ट रेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। वो पैसे को रोकने की कोशिश करेंगे मार्केट के अंदर और पूरी पूरी इकोनॉमी को रोकने की कोशिश करेंगे। अगर इकोनॉमी रुकेगी धीरे धीरे नेगेटिव में जानी शुरू होगी और आपको recession दिखाई देगा। अब हमारी गवर्नमेंट बॉडीज़ का कहना है कि हम नहीं जा रहे उस डायरेक्शन के अंदर, अभी हम एक अच्छी रिकवरी दिखा रहे हैं। बाकी ये टाइम बताएगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा। हमारी इकोनॉमी हो सकता है कि सही रहे, पर ग्लोबल recession आ सकता है और हम उससे दूर नहीं रहेंगे। और recession का कहीं ना कहीं इफेक्ट मार्केट पे भी पड़ने वाला है। आपने देखा जिस दिन हमने अनाउंसमेंट सुनी थी इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं, उसी दिन हमने मार्केट घटती हुई देखी थी, क्योंकि सबको लग रहा है recession आ रहा है। और ऐसा हमने देखा है जब भी recession आता है तो मार्केट क्रैश करती है।
और अभी हमको वीडियो लाइव करनी थी तो आरबीआई का एक अपडेट आ गया है। आरबीआई ने Repo Rate को फिर से बढ़ा दिया है, मतलब इंटरेस्ट रेट फिर से बढ़ने वाले हैं।
और आने वाले टाइम में आप देखोगे इंटरेस्ट रेट फिर से बढ़ते हुए आपको दिखाई देंगे, क्योंकि गवर्नमेंट के पास में अभी सिर्फ यही कंट्रोल है जिससे वो इकोनॉमी को कंट्रोल कर सकती है।
और एक चीज़ और है, 2022 के पहले क्वार्टर की अगर हम बात करके चलते हैं तो यूएस अभी नेगेटिव जीडीपी पे है। अगला जीडीपी अगर नेगेटिव आता है तो यूएस recession में आ जाएगा। यूएस आएगा तो आपको दिखेगा सारी जगहों पे कहीं ना कहीं लिंकेज आनी शुरू हो जाएगी। और एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है जो कि मैं दूर करना चाहूँगा। कई लोगों को लगता है शेयर मार्केट जो सेंसेक्स है, निफ्टी है, ये हमारी इकोनॉमी वगैरह से रिलेटेड होती है, लिंक्ड होती है, पर वो एक रिफ्लेक्शन नहीं होता रियल मार्केट का। निफ्टी 50 शेयर्स ही होते हैं खाली, जो टॉप 50 कंपनियां होती है वही आपको निफ्टी 50 के अंदर दिखाई देती है, आपको सब नहीं दिखाई देते। तो वो पूरा आईना नहीं है हमारी पूरी की पूरी मार्केट का। हो सकता है अगर recession आता है तो कुछ-कुछ कंपनियां हो जो कि गिरे ना, जो अच्छी स्ट्रांग बनी रहे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई पूरी मार्केट नहीं हुई, आपको पूरी मार्केट का मीन देखना पड़ेगा। मैं कहीं पे एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, उनके हिसाब से इंडिया का जो पीई चल रहा है एवरेज वो चल रहा है 18 से 19, और उनके हिसाब से मार्केट अभी 15 से 20% और क्रैश कर सकती है। मैं एक फाइनेंशियल एनालिस्ट नहीं हूं तो मैं आपको नहीं कह सकता कि ऐसा होगा या फिर नहीं होगा। अब सबसे बड़ा डर क्या है जो बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट को लग रहा है? पहली चीज़, अभी पेंडेमिक ओवर नहीं हुआ है। हाँ, अभी थोड़ी शांति लग रही है, पर ये एकदम हमने ये नहीं कहा कि पेंडेमिक ओवर हो गया। दूसरा, अगर हम वॉर की बात करके चले तो वॉर भी अभी रुकी नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे एक्सटर्नल फैक्टर्स जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं है, किसी भी वे के अंदर बिहेव कर सकते हैं आने वाले टाइम में। एक recession की हम दस्तक भी देख रहे हैं अभी के टाइम पे कि बहुत सारी जॉब्स जा रही है। अब जॉब जाने के दो रीज़न है। एक रीज़न ये है कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो इन्वेस्टर्स अभी फंडिंग नहीं दे रहे हैं, और फंडिंग नहीं दे रहे हैं वो कह रहे हैं आप प्रॉफिटेबल business करो। इस चक्कर में कंपनीज कॉस्ट कटिंग के चक्कर में एम्प्लॉयज़ को निकाल रही है। पर एक बेसिक इकोनॉमिक समझने की कोशिश करते हैं एक business की। आप एक business करते हो, ठीक है, आपने वही 100 करोड़ रुपए का रेवेन्यू क्रिएट किया था, अभी मार्केट रुक गई है, मतलब आपकी जो जीडीपी है वो घट रही है, मतलब लोगों के पास में पैसा नहीं है आपका प्रोडक्ट खरीदने के लिए, मतलब आपके प्रोडक्ट की सेल कम हो रही है। इसका मतलब आपकी सेल कम होने की वजह से आपके प्रॉफिट नेगेटिव में जा रहे हैं या कम हो रहे हैं या फिर आप लॉस के अंदर जा रहे हो। तो आप क्या करोगे? कॉस्ट कटिंग करोगे। सबसे पहली कॉस्ट कटिंग कहाँ पे आती है? एम्प्लॉयज़ के अंदर। और आप उन लोगों को निकालोगे जिनको आप ज़्यादा पैसा दे रहे थे और वो लोग उतने एफिशिएंट नहीं थे। अभी हमने पिछले कुछ टाइम के अंदर देखा है कि लोगों को टू एक्स थ्री एक्स भी हाइक मिला है। इतना ज़्यादा इन्वेस्टर्स ने पैसा दिया स्टार्टअप्स को और वो बहुत ज़्यादा हाइक मिलना शुरू हो गया। अभी के टाइम पे हम देख रहे हैं मास में लोगों को निकाला जा रहा है। तो ये जो लोगों को निकाला जा रहा है, ऐसा भी कहा जाता है जब ये सीन आता है तो एक दस्तक होती है recession की। अब ये एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, recession बुरा नहीं है। कई लोगों को लगता है recession बुरा है, भाई recession आ गया। ये एक साइकिल है।
देखो सिंपल सी बात, मार्केट ऊपर जाएगी, सब कुछ ऊपर जाएगा, फिर उसके बाद एक टाइम आएगा जब घटेगा। ये सारा इन्फ्लेशन वाला गेम है। सिंपल सी बात, इन्फ्लेशन बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, फिर गवर्नमेंट उसको कंट्रोल करेगी, फिर वो नीचे आएगा, recession आएगा, फिर धीरे धीरे खुलना सब कुछ शुरू कर देगी गवर्नमेंट, फिर उसके बाद इन्फ्लेशन आएगा, फिर एक पीक अचीव होगा, फिर एक recession आएगा, फिर ऐसे ही चलता रहता है। पर अगर आप ओवरऑल ग्राफ को देखो तो ओवरऑल ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा होता है। यही सेम चीज़ जो हमारे पापा लोग या बड़े लोग बोलते हैं कि जब मैं ऐसा हुआ करता था तो एक रुपये में ये चीज़ें आ जाती थी, आज तो महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, पैसे की वैल्यू नहीं रह गई है। वो यही ग्राफ बता रहा है आपको। अगर हम पिछले पचास साल की बात करके चले तो बहुत सारी साइकिल आके जा चुकी है, तो ओवरऑल जो इन्फ्लेशन था वो बढ़ा ही है, इसलिए आपको प्रोडक्ट के प्राइसेस ज़्यादा लगते हैं। तो recession कब आएगा, बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये भी क्वेश्चन है। अ, मेरे को ऐसा लगता है और मैंने कई इकोनॉमिस्ट लोगों से भी सुना है और बहुत सारे एक्सपर्ट से भी सुना है, उनका भी यही कहना है कि फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होते वक्त, इंडिया की बात कर रहा हूँ मैं, मार्च के आसपास, फरवरी के आसपास, उसके आसपास अपने को recession देखने को मिल सकता है। इंस्टेंटली नहीं होगा, ये भी एक चेन इफेक्ट की तरह ही है, धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके ऐसा होगा। अभी के टाइम पे इन्फ्लेशन हाई है, गवर्नमेंट इन्फ्लेशन को धीरे धीरे करके नीचे करेगी। गवर्नमेंट ऐसे नहीं कर सकती कि अभी के टाइम पे चार परसेंट पे आपको लोन मिल रहा था, फिर अचानक ही गवर्नमेंट ने कहा भाई अब पंद्रह परसेंट पे देगा, बीस परसेंट पे देंगे, आप बौखला जाओगे, क्या हुआ है ज़िंदगी को। गवर्नमेंट चार से छः जाएगी, छः से सात जाएगी, सात से आठ जाएगी, आठ से साढ़े आठ जाएगी, धीरे धीरे सारी चीज़ों को कंट्रोल करना शुरू कर देगी। अब एक अपॉर्चुनिटी के बारे में बताता हूँ। अगर recession आता है और मार्केट क्रैश करती है तो ये बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी होगी इन्वेस्ट करने के लिए। आप जब मार्केट नीचे हो तो आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो अपने टॉपिक के ऊपर वापसी आते हैं, recession आएगा, कब आएगा, क्या आएगा भी या फिर नहीं आएगा। देखो recession कब आता है, अगर मैं टेक्स्ट बुक की बात करके चलूँ, recession तब आ सकता है जब कोई नेचुरल क्लाइमिटी हो, कोई डिजास्टर टाइप्स हो, कोविड देखा हमने, कोई वॉर हो वो भी हम देख रहे हैं, या फिर कोई जियोपॉलिटिकल इश्यूज चल रहे हो, अगेन वो भी हम देख रहे हैं। ये अभी तीनों जो पॉइंट्स हैं वो चेक हो रहे हैं। तो कई लोगों को इसके ऊपर डर लग रहा होगा, डरने की बात नहीं है, ये भी एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है आप सभी के लिए। इसी के साथ आज की ये वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।